Hello dear studentes, आज की इस वीडियो में हम class 7th English textbook जो NCRT की है, उसके 6th chapter को पढ़ने जा रहे हैं, chapter का नाम है Expert Detectives, expert का मतलब होता है माहिर और detective का मतलब होता है जासूस, सपाई भी हम इसको कह सकते हैं, ठीक है, expert detectives यनिके जो माहिर जासूस होते हैं, Before you read, पढ़ने से पहले, निशाद, a boy of seven, also called seven because his name means the seventh note on the musical scale, and his ten year old sister Maya are very curious about one, Mr. Naat. निशाद, जो कि एक साथ साल का लड़का है, उसको seven भी कहा जाता है, साथ भी कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, देखो असल में उसका नाम तो निशाद है, लेकि उसको seven कहा जाता है, सेवन इसलिए कहा जाता है, क्योंकि उसका नाम जो है, उसका मतलब गानू का सात्वा सारे गामा पादा नी फिर सा है आठवा फिर से तो यही इसका मतलब है इसी दिए इसको सेवन भी कहा जाता है और उसकी दस साल की बहन जिसका नाम माया है यह दोनों बहुत उत्सुख हैं क्यूरियस हैं ठीक है उतावले हैं about one Mr. Nath एक इनसान के लिए जिसका नाम Mr. Nath है यह Mr. Nath किसी Mr. Nath के लिए बहुत उत्सुख हैं बहुत क्यूरियस हैं तो इसी में बच्चों का जो मार्बल है वो रोल करते हुए वो लुड़कते हुए Mr. Nath के कमरे में चला जाता है और इस तरह से निशाद जो की क्यूरियस था सुखसा इसको देखने के लिए उसे एक मोका मिल जाते है इसको देखने का उसे एक चांस मिल जाती है Mr. Nath को देखने की इस ही एक क्रूकड अंदर रन और कहता है कि क्या ये क्रूकड क्रूक का मतलब होता है बच्चो अफरादी जिसने कोई अफराद किया हो ठीक है क्या ये कोई अफरादी है अंदर रन जो बागा हुआ है या फिर Why is his face badly scared और या उसका चाहरा जो भो badly scared वो बुरी तरह से disfigur क्यों है उसका चाहरा थोड़ा मतलब अजीब सा क्यों है scared का मतलब डरा हुआ सा यहां हम कह सकते हैं यहां पर उसका चाहरा बिगड़ चुका था क्यों ऐसा क्यों था उसके पास दोस्त क्यों नहीं है वो दोस्तों में क्यों नहीं बैठता निशाद की मा जो थी वो एक डॉक्टर थी वो मिस्टर नाथ को जानती थी as a patient एक patient की तोर पे एक मरीज के तोर पे लेकिन बच्चों की नजर में वो क्या लग रहा था एक अफरादी लग रहा था जो बागा हुआ है जिसका चैरा जो है पूरी तरह से बिगड़ा हुआ है और उसका कोई दोस्त नहीं है who is very polite निशाद की मा की नजर में जो की doctor है उसकी नजर में ये एक patient था जो की बहुत नर्म मिजज इंसान था polite मतलब बहुत अच्छा था well mannered था now let's start the story expert detectives part first as we walked back towards the clinic seven said he doesn't look anything like a monster maya but did you see how thin he is maybe he is very poor and cannot afford to eat कहते हैं जैसे ही हम किलने की तरफ जा रहे हैं चल रहे हैं तो seven कहता है यानि कि यही लड़का निशाद जिसका नाम है यह कहता है क्या कहता है he doesn't look anything like a monster maya maya से यानि कि अपनी बहन से कहता है कि maya यह जो आदमी है यह किसी monster जैसा भी तो नहीं लग रहा है मतलब यह किसी raqshus यह किसी jin-boodh की तरह भी तो नहीं लग रहा है उतना मोटा तो यह है नहीं but did you see how thin he is क्या आपने देखा यह अपनी बहन से कहता है क्या आपने देखा वो कितना दुबला पतला है thin का मतलब होता है कितना पतला है maybe he is very poor शायद वो वो बहुत गरीब होगा and cannot afford to eat शायद उसके पास पैसे नहीं होगे वो बहुत गरीब होगा इसलिए वो इतना दुबला पतला है he cannot be poor if he is a crook on the run I told him तो माया कहती है कि मैंने उसे कहा वो गरीब नहीं हो सकता अगर वो एक crook हुआ तो अगर वो एक मुझरिम हुआ अगर कोई अफरादी हुआ तो फिर वो कोई गरीब नहीं है अगर वो बागा हुआ एक अफरादी है तो फिर वो कोई गरीब नहीं होगा he is probably got millions of rupees stashed away somewhere in that room तो माया ने इसे कहा कि अगर वो एक crook है तो शायद फिर उसने millions of rupees stashed away यानि कि hidden छुपा रखे होंगे आपने उस कमरे में कहीं ना कहीं पे stashed away का मतलब होता है छुपा लेना hidden away do you really think he is a criminal माया तो अब ये seven जो है ये निशाद ये अपनी बहन से फिर से पूचता है कि क्या आपको लगता है कि आप सही में ये सोच रही है कि वो एक क्रिमिनल है वो एक अफरादी है माया he doesn't look like one निशाद look doubtful और कहता है कि he doesn't look like one वो ऐसा नहीं लग रहा वो अफरादी वो क्रिमिनल नहीं लग रहा वो doubtful मतलब वो अब शक के अंदेशे में पड़ गया of course he is one seven eyes है तो माया नहीं से कहा कि seven ये मेरे बाई बिलकुल वो एक ऐसा ही अफरादी है is one का मतलब he is one मतलब वो एक अफरादी ही है and he certainly isn't starving और वो भूग से नहीं मर रहा starving का मतलब होता है बूग से मरना ठीक है कैती है उसे कि वो एक अफरादी है उसके पास बहुत सारे पैसे हैं और वो भूग से नहीं मर रहा वो दुबला पतला दिख रहा हमें वो गरीब वरीब नहीं है Mr. Mehta told us that Mr. Mehta ने हमें बताया था कि Ramesh इसके लिए खाना ले के आता था मिल्स ले के आता था कहां से? रेस्टोरेंट आँसे यानी सीडियू से नीचे जो रेस्टोरेंट है होटेल जो है वहां से इसके लिए खाना लाता था मतलब ये होटेल का बना पका खाना खाता था निशाद ने इसे कहा बहन से कि माया अब मुझे ये बताओ कि मिस्टर महता ने तो ये भी बताया था हमें कि ये कोई काम अगेरा नहीं करता है इसका कोई कामकाज नहीं है तो फिर ये कैसे पैसे अरेंज करता है तो फिर ये पैसे कहां से लाता है गजा की अदाईगी करने के लिए यानि कि गजा खरीदने के लिए Exactly I exclaimed He must have lots of money hidden somewhere May be in that trunk in his room तो माया कहती कि हाँ बिलकुल मैंने उसे जवाब दिया बिलकुल उसके पास बहुत सारे पैसे हैं उसने चुपा रखे हैं कहीं पे शायद उसने उस ट्रॉक में चुपा रखे हो जो ट्रॉक उसने अपने कमरे में रखा हुआ था जो पेटी अपने कमरे में रखी हुई थी शायद उस पेटी में उसने बहुत सारे पैसे चुपा रखे हैं It's probably full of silver and gold and jewels and dash तो यह से कहती है कि शायद उसमें बहुत सारा silver मतलब चांदी होगा बहुत सारा सोना होगा jewels हीरे होंगे and dash का मतलब यहां पे और भी बता रही है कि उसमें बहुत सारे हीरे जवाहिरात बहुत सारे ornaments और बहुत सारे पैसे होंगे What rubbish निशाद interrupted निशाद अब interrupt करता है इसकी बात कारते कारते कहता है What rubbish आप क्या बोल रही हो आप क्या बकवास कर रही हो I know I am right stupid I told him अब माया इसे कहती है कि मैं सब कुछ जानती हूँ मुझे सब पता है stupid यह अपने बाई को कहती है रे बेवकूफ मैं सब कुछ जानती हूँ By the way 7 Do you see his scars तो आप यह कहती है By the way 7 आप छोड़ो इन बातों को 7 जाने दो इन बातों को क्या आपने उसके चहरे पर scars देखे scars कहते हैं Daug को जो चहरे पर होते हैं ठीक है तो कहती है क्या आपने उसके चहरे पर scars I couldn't, it was too dark तो ये निशाद इसे कहता है कि मैंने नहीं देखे क्यों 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 कि बहुत अंधेरा था अंधेरी थी रूम में But I bet he got them during a shoot out with the police or something माया इसे कहती है कि मैं शर्त लगाती हूँ bet का मतलब हो था शर्त लगाना मैं शर्त लगाती हूँ कि उसे वो scars वो दाग कहां से लगे होंगे जब वो पुलीस से अफराद करके वो पुलीस से बाग रहा था तो शूट के दोरान पुलीस जब गोलियां चलाई या कोई दोसरा चीज चलाया तो उसकी वज़ा से वो scars भी बताया था साफ तोर पे कि उसके वो निशान जो है वो जलने की वज़ा से वो जलने के निशान है ना कि वो पुलीस की शूटिंग के वज़ा से हैं वो बुलेट के निशान नहीं है गोली वगेरा के निशान नहीं है बलकि वो जलने के निशान है तो चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे तो माया ने कहा कि शायद पुलीस ने उसके गर में आग लगाती थी उसको बाहर निकालने के लिए उसको बाहर निकलने पे मजबूर करने के लिए फोर्स हिम आउट का मतलब वो छुपके बैठा था पुलीस ने आग लगाई ताकि वो बाहर आ जाए माया कहती है कि I suggested मैंने ये कहा सवन लुक्ड़ अन्शूर और सवन परिशान कन्फ्यूस हो गया थोड़ी सी मतलब बात में थोड़ा लाजिक है उसके दम मुँपे अगर जलने के निशान है तो माया इस तरह से स्टोरी बना रही है कि उसको थोड़ थोड़ यकीन हो रहा है कि माया शायद सच भी कह रही है ठीक है अब ये थोड़ा अन्शूर थोड़ा कन्फ्यूस्द है On the Monday following mama's birthday Seven went alone with her to the clinic at Girgum as I was spending the evening with a school friend माया कहती कि जब Monday के दिन On the Monday following mama's birthday मा के birthday के बाद जो Monday आया, Monday का दिन आया following का मतलब होता है Coming after, किसी के बाद कोई चीज़ आना साइड में आप में नहीं देख सकते हैं कहती है कि जो Monday का दिन था मामा की birthday मनाने के बाद जो आया Seven, यानि कि इसका बाई वो अकेला उसके साथ यहने कि ममा के साथ उसके किलनिक चला गया जो की गिरगाम में इसका किलनिक था और कैदी कि मैं शाम बिताने के लिए शाम स्पेंट करने के लिए अपनी स्कूल फ्रेंड के साथ चली गई When they returned निशाद टोल्ड मी He had been to see Mr. Nass and I felt most annoyed that I had not been there और जब वो वापस आए किलनिक से वापस आए तो यह अपनी बहन से कहता है निशाद अपनी बहन से कहता है कि मेरा मिलना मेरा देखना Mr. Nass को हुआ यानि कि मैंने Mr. Nass को देखा ठीक है और कहती कि मैं annoyed हूँ annoyed मतलब मुझे गुसा आया annoyed का मतलब क्या हुता है गुसा आना क्यूं? That I had not been there क्यूंकि मैं वहाँ पे नहीं थी मैंने Mr. Nass को नहीं देखा था उपर पहले आपने देखा कि यह दोनु बहुत क्यूरियस थे बहुत अकसुप थे Mr. Nass को देखने के लिए तो इस बात पर इसे गुसा आता है कि मैंने Mr. Nass को क्यूं नहीं देखा Seven had been quite upset about Mr. Nass gaunt appearance and was sure that he was starving Seven बड़ा परेशान था बड़ा उदास था Mr. Nass की उस gaunt appearance की वज़ा से gaunt का मतलब होता है sickly जो बिमार जैसा दिखने वाला चहरा था उसका पतला सा चहरा जिस पे बहुत सारे scars थे दाग थे और उसे ये पूरा पता था वो ये believe करता था मानता था कि उसको भूख ही लगी है भूख की वज़ा से वो इतना दूबला पतला या बिमार जैसा दिख रहा है He told me that he had knocked loudly on Mr. Nass door that evening and said Open the door quickly Mr. Nass Maya कहती है कि मुझे बाई ने बताया कि जिस दिन हमारे वो marble वो कांच की छोटी सी बाल जोती ने जिसको खेलते हैं टिंका चोट कहती है जब वो उसके गर में चली गए थी रूमें चली गए थी तो मैंने दर्वाजा खट-खट आया नौक किया नौक करने का मतलब दर्वाजा ठोकना खट-खट आना loudly जोर-जोर से और में इसे कहा कि open the door quickly Mr. Nass Mr. Nass दर्वाजा जल्दी से खोलिए दर्वाजा जल्दी से खोलिए और फिर उस आदमी ने दर्वाजा खोला मेंस की Mr. Nass ने दर्वाजा खोला और पूछा कि क्या आपने एक और मारबल खो दिया मारबल का मतलब वो गोटी जिसको हम खेलते हैं ना टिंग का चोट जिसको बच्पन में खेला करते थे ठीक है क्या आपने एक और मारबल खो दिया He had obviously recognized my brother अब माया कहती है कि शायद उसने मेरे बाई को अच्छी दरह से पहचान लिया होगा No, said Nishad He had taken the man's hand in his own and thrust a bar of chocolate into it और Nishad ने कहा कि नहीं नहीं मेरा यहाँ पे कोई मारबल नहीं खोया है फिर उसने कहा कि उस man का हाथ अपने हाथ में लिया और उसके हाथ में एक chocolate, bar of chocolate जो है उसके हाथ में रख दिया thrust मतलब जोर से रखना जटके से रखना नीचे की तरफ जिसमें जोर लगता है Did you get a chance to peak into the trunk 7? I asked it माया कहती है कि मैंने अपने बाई से पूछा 7, क्या आपको मोका मिला उसके trunk को देखने का peak करने का मतलब जांकना ठीक है? देखना जल्दी से look quickly and secretly ठीक है? मतलब जल्दी से देखना जांकना किसी चीज़ को निशाद looked disappointed तो निशाद disappointed, upset सा दिख रहा था He didn't even ask me in तो निशाद से कहता है कि मुझे उसने अंदर तक भी नहीं आने दिया माया से कहता है I went down to the restaurant में restaurant से नीचे गया जहां पर हमेश काम करता था and talk to him और उसके साथ बात की Good for you, Mr. Detective I said तो माया कहती है कि मैंने उसे कहा Good for you, बहुत अच्छा किया Mr. Detective Patting him on the back, I hope you questioned him properly Pat कनमल धपता पाना कहती है कि मैंने उसकी पीट थप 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 आई उसको ऐसे हाथ से किया कहा कि अच्छा किया आपने Mr. Detective मुझे आशा करती हूँ यह उमीद है मुझे कि आपने उसको अच्छे से सवाल किये होंगे आपने उसको अच्छे से सवाल पूछे होंगे Seven looked at please तो Seven जो है वो थोड़ा सा खुश दिख रहा था रेमेश टोल मी एट ही टेक्स तू मील्स पर मिस्टर नाथ एवरी मॉर्निंग और इवनिंग और तू कपस अफ टी यह Seven कहता है कि रेमेश ने मुझे बताया वो मील्स लेके जाता है दो मील्स लेके जाता है मिस्टर नाथ के लिए एवरी मॉर्निंग और इवनिंग एक सुबा और एक शाम को ठीक है यानि कि दिन में दो बार मील्स लेके जाता है और दो कप चाय के One in the morning and one in the afternoon चाय भी एक कप सुबा ले जाता था और एक कप दो पहर को आफ्टर नून का मिल्स दो पहर को याद रख लेना है आपको बच्चो कि चाय वो दो बार पीता था एक सुबा और दूसरा कप दो पहर को लेकिन मील्स खाना वो खाता था एक सुबा और शाम को और रeमेश ने कहा थोड़ी बहुत समझा जी होती है, Mr. Nath pays cash and tips well, तो Mr. Nath cash भी देता है, पैसे भी अदा करता है, जो भी वो खाना खाता है, और उसके साथ साथ वो tip भी प्रोवाइड करता है, सेवन ने और कहा, कि माया क्या आपको पता है, रमेश ने कुछ मुझे अजीब सी बातें कही, कुछ स्ट्रेंज अजनबी सी बातें कही, अल्मूस्ट आवरी संडी, he carries two lunchs to Mr. Nath's room, and the same man is with him each time, तो रमेश ने जो अजीब बात कही थी, वो ये थी, कि उसके साथ हमेशा एक ही इनसान रहता है, वो उसने कहा था, कि मैं उसको दो बार खाना लेके जाता हूं, लाच लेके जाता हूं Mr. Nath's room में, और मैं वहाँ पे एक ही इनसान को उसके साथ देखता था, एक ही man को, आद लंबा था, फेर, थोड़ा गोरा था, स्टाउटन वियर्स, मुद्ब अच्छे कपड़े, फैशनेबल कपड़े पहने वोएते थे, स्पैक्टेकल्स और चश्मा लगाया होता था, रमेश ने उसे कहा, कि जो विजिटर्स होते हैं, जो Mr. Nath के पास आते हैं, वो बहुत ज ज्यादा बातें नहीं करते हैं, वेल्डन निशाद, I told him, now that we have made some progress with our inquiries, we will have to sort out all the facts like expert detectives so that we can trap the crook, अब माया कहती है कि मैंने उसे शाबाशी दी वेल्डन कहा, निशाद, अब हमने कुछ progress की है अपनी inquiries में, जो हम जांच परताल कर रहे हैं, उसमें कुछ हमने progress की है, ठी expert detectives की तरह काम करेंगे, और जो crook है, जो criminal है, जो मुझरिम है, उसको trap करेंगे, उसको पकड़ लेंगे, how you do go on, माया, seven side, seven अब गहरी सांस लेते होई कहता है, कहता है कि, अरे माया, अब बताओ कि आप आ गया, आप क्या करोगी, आप कैसे काम करोगी, आप ये क्या कह रही ठीक है, side, मतलब एक गहरी सांस लेता है, मतलब माया की बातों पर उसे बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा है, बिल्कुल यकीन नहीं हो रहा है, how can you possibly imagine, he's a crook, आप ये कैसे सोच रही हो, आप ये कैसे imagine कर रही हो, कि वो crook है, कि वो criminal है, he looks so ordinary, वो कितना आम सा, साधार सा, सिंपल सा दिखने वाला है, तो आप कैसे imagine कर सकती हो, कि वो एक criminal है, criminal can look quite ordinary, smarty, I retorted, तो माया कहती कि मैंने कहा, criminals जो है, ये साधारन ही डिखने वाले होते हैं, ये ordinary, ये simple ही दिखने वाले होते हैं, smarty होते हैं, ये I retorted, retorted मतलब मैंने कहती कि मैंने उसे तुरत जवाब कि वो पिक्चर उसकी फोटो देखी थी पेपर में, निउस पेपर में, यस्टरड़े मतलब कल देखी थी, हाउस बेकर का मतलब होता है, जो मकान वगएरा तोड़के, वहाँ चोरी करता है, क्या आपने उसकी शकल देखी थी, वो एक आम सा आदमी दिख रहा था, जो स्टीट पे होते हैं, एक बिकारी की तरह दिख रहा था, लेकिन वो कितना समार्ट निकला, वो कितना खतरनाक निकला, उसने चोरी की थी, और वो फिर पेपर में आया था, निशाद लुक डावटफुल, अब निशाद फिर एक गहरी सोच में पढ़ जाता है, ठीक है, निशाद परेशान हो जाता है, चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे, The Monsons Broke the Next Day, Monsons Broke मतलब शुरू हो जाना, अब बारिश है शुरू हो रही हैं अगले दिन से, तो क्या होता है कि काले बादल मंडरा रहे होते हैं, उनके साथ-साथ बड़ी कड़कदार बिजली गिर रही होती है, लाइटनिंग का मतलब बिजली, ठीक है, अपनी पूरी स्पीड के साथ, अपनी पूरी एनरजी, टाकत के साथ, वलडिंग दे स्ट्रीट winners with a heavy downpour, और पूरी गलियां जो हैं, उनमें सेलाब ऐँ जाता है, उनमें पानी पर जाता है, बहुत ज़्यदा बारिश की वज़ा से बहुत ज़्यदा बारिश होती है और फिर सारी गलियों में पानी बर जाता है सेलाब आ जाता है स्कूल वास टो हैव रियोपन आफ्टर दे समर हॉलिडेज और बताया जाता है कि स्कूल को अब रियोपन होना था स्कूल खुलने वाले थे समर हॉलिडेज के बाद लेकिन ट्राफिक न चलने की वज़ा से रोडस ब्लॉक थे उन पर सेलाब आया हुआ था और इसकी वज़ा से एक अनेक्सपेक्टेड हॉलिडेज एक जिसकी उमीद ही नहीं थी एक ऐसी छुटी हमें मिल गई और माया कहती है कि मैंने सोचा मैं स्पेंड करूँगी इस टाइम को यूज़फुली और मैं अपने बैडरूम के एक डेस्क पे बैठ गई एक पेपर अपने सामने रखके एक शीट अपने सामने रखके चली बचो बढ़ते हैं आगे तो देखिए ये दूसरा पार्ट है इसी चैप्टर का इसी सबग का I wrote in large block letters तो कहती कि मैंने बड़े-बड़े अक्षे रूम में बड़े-बड़े letters में लिखा क्या लिखा catching a crook नीचे देखो कि लिखा हुआ है catching a crook एक मुझरिम को पकड़ना एक मुझरिम को catch करना expert detectives, nishad and maya pundit by appointed to the whole world तो expert detectives कौन को एक nishad pundit और maya pundit जो appoint किये हुए है whole world ने तो side में इसकी meaning भी है by appointment to का मतलब होता है officially chosen by someone important जो officially choose किये गए होते हैं then I begin writing कहती ही कि मैं शुरू करती हूँ ये कहानी ये लिखना about half an hour later I turned towards seven who was lying on his tummy chin-cuped in his palms reading comics और कहती ही कि आदे गंटे के बाद जब मैं लिख रही थो तो आदे गंटे के बाद मैं seven की तरफ मुड़ी जो seven अपनी tummy मतलब अपने पेट के बल नीचे बड़ा हुआ था स्वया हुआ था chin-cuped in his palms अपनी हथेलियों पे ठोड़ी रखे हुआ था गाल को पकड़े हुआ था जैसे आप नीचे देख रहे होंगे कि कैसे ये बैठा है पेट के बल बैठा हुआ है और हाथ के नीचे हाथ पे ये सर रखा हुआ है reading comics और ये comics की किताब पढ़ रहा था want to hear what I have written I ask her माया कहती कि मैंने इसे पूछा कि क्या आप सुनना चाहते हो मैंने जो लिखा है जो मैंने इस paper पे लिखा है क्या आप ये सुनना चाहते हो ये माया कहती है किसको seven को he looked up questioningly तो उसने जब माया ने उसे कहा था कि क्या आप सुनना चाहोगी कि मैंने क्या लिखा इस paper पे तो उसने उसकी तरफ कैसे दिखा questioningly मुलब जैसे वो कुछ पूछने वाला था I have listed all the facts we know about Mr. Nats which might help us to trap him I said, want to hear माया कहती है कि मैंने इस paper पे इस sheet पे सारे वो factors लिख लिए हैं जो हमें मदद करेंगे Mr. Nats को trap करने में इसको पकड़ने में ये से कहती है कि want to hear क्या आप सुनना चाहोगे कि मैंने क्या लिखा है seven nodded तो seven ने सर हिलाया और कहा कि हाँ मैं सुनना चाहता हूँ nodded का मतलब था सर हिलाना fact number one I read his name is Mr. Nats माया कहती कि मैंने पढ़ना शुरू किया fact number पहला जो था कि उसका नाम है Mr. Nats we must discover his first name हमें उसका पहला नाम पता करना होगा हमें पहला नाम उसका discover करना होगा do you think that that's his real name माया निशाद आसकर निशाद निशाद निशे पूछा कि माया क्या आपको लगता है कि ये इसका सही नाम है कि ये इसका real name है सचा नाम है probably not I said तो यसे कहती है कि शायद नहीं मैंने उसे कहा कि शायद नहीं most crooks have an alias तो बहुत सारे crooks जो होते हैं जो मुझरिम होते हैं इनके alias होते हैं alias का मतलब alternate name ये अलग-अलग नाम रखते हैं ये सही नाम नहीं बताते हैं I added a big question mark after not और मैंने after not Mr. Nath के साथ में एक बहुत बड़ा question mark note of integration लगाया है यनिकी सवाल पैदा कर रहा है कि ये Mr. Nath ही है क्या इसका सही नेम क्या इसका real name Mr. Nath ही है fact number two I read on the tenants at shankar house say he is mad, strange and unfriendly दूसरा fact कहती है कि मैं पढ़ती गई I read on मैं पढ़ती गई जो tenants थे शंकर house में जो किरायदार थे शंकर के house में वो बताते हैं कि वो पागल है mad है, strange, जनबी सा, अजीब सा है और unfriendly, वो किसी के साथ दोस्ताना नहीं रखता है fact number three he doesn't talk to anyone and is mannerless वो किसी से बात नहीं करता है वो किसी के साथ बैठना पसंद नहीं करता है और वो mannerless है किसी की इज़त नहीं करता है उसके अंदर वो इखलाक, वो ethics, वो manners नहीं है but he did talk to us maya and mama says he is very polite निशाद interrupted निशाद अब interrupt करता है maya की बात काटते होए कहता है कि लेकिन वो तो हमसे बात करता है माया and mama says he is very polite यह इसे कहता है कि maya वो तो हमसे बात करता है और mama ने भी बताया कि वो बहुत polite है, बहुत शरीफ है बहुत अच्छा इंसान है यह निशाद maya की बात काटते होए कहता है interrupt करना मतलब बात काटना he only talked to us because he had to I said and since he was under mama's medical treatment he had to be polite maya ने इसे कहा कि हाँ उसको बात हमसे करता है और उसको करनी चाहिए हमसे बात क्योंकि वो mama के medical treatment के अंदर होता है, वो उसकी medical shop पे जाता है वो उसका treatment करती है तो उसे polite भी रहना पड़ता है वहाँ पे, तो अगर वो polite नहीं रहेगा mama उसका treatment नहीं करेगी और इसी लिए वो हमसे भी बात करता है यह maya किसको बता रही है seven को यह story कह रही है fact number four, he doesn't receive any letters seven nodded और fact number four बताती है कि उसे कोई चिठिया नहीं बेजता कोई खत नहीं बेजता, कोई letter उसको नहीं मिलती है और इस बात पे seven nod करता है, उसे अपना सर हिलाता और कहता है कि हाँ हाँ और number five, he is been living in room number ten of shankar house for more than a year I continued, और पांचवा नमबर से बताती है कि वो room number 10 में रह रहा है, वो continue एक साल से वहाँ पे रह रह रहा है, room number 10 में, और कहती है कि मैं continue करती हूँ room number six, he does not work and sits in his room all day, वो कोई काम नहीं करता है बलकि वो पूरा दिन अपने कमरे में बैठा रहता है, पूरा दिन अपने room में बैठा रहता है और कोई कामकाज नहीं करता, number seven, the kids in shankar house and even some of the grown-ups are scared of you, सात्वी बात ही इसे कहती है कि जो शंकर के गर में बच्चे हैं, kids हैं, kids कहते हैं बच्चों को और grown-ups हैं, और बड़े बात ही इसे कहती है कि उसके पास कोई भी नहीं आता, उसके पास कोई visitor नहीं आता है, किसके बगएर एक speckled, एक चश्मिश के बगएर चश्मिश के मतलब, जिसने चश्मिश के बगएर, एक गोरा सा fat man, जो मोटा मोटा है, जो इसके पास आता है, Sundays for lunch, lunch करने इसके पास Sunday की दिन आता है, number nine food and tea are taken to his room by Ramesh from the restaurant downstairs, नवमी वात यह से कहती है कि गजा, खाना और चाई इसको कोई लेके जाता है, इसके रूम में Ramesh लेके जाता है, रेस्टोरेंट से, downstairs, जो सीडियों से नीचे एक रेस्टोरेंट है, वहाँ से चाई, और वहाँ से खाना लेके इसके रूम में कोई जाता है, रेमेश जाता है, he does not care what he eats, pays his bill immediately and tips well और उसे इस चीज़ का care नहीं है, कि वो क्या खाता है, उसको क्या मिलता है खाने के लिए, और वो bill भी जल्दी pay कर देता है, सिर्फ bill ही नहीं, बलकि वो tips भी देता है, ठीक है वो extra पैसे भी देता है, that ends my list, और माया से कहती है कि यहाँ पे मेरी list जो है, यह खतम होती है have I forgotten anything 7, 7 से कहती है, क्या मैं कुछ बुली हूँ, कुछ लिखना इसमें, क्या मुझे कुछ छूटा है लिखना, ठीक है, निशाद had obviously not been paying too much attention to my list of facts अब माया कहती है, कि जो मेरी यह list of facts थी, निशाद इन पे ज्यादा attention नहीं दे रहा था ज्यादा इनकी तरफ तवज्जा नहीं दे रहा था all he could say words, वो सिर्फ उसके पास कोई visitor नहीं था, नहीं आता था उसके पास तो इसलिए उसको अकेले रहना पड़ता था यह सिर्फ कौन कहता था यह seven, माया से कहता था, how can a crook have friends, idiot, I almost shouted माया कहती कि मैंने उसे चिला के कहा, जोर से कहा कि idiot अरे, बद्दू अब बताओ कि एक crew के पास, एक मुझरिम के पास friends कैसे होंगे, उसके दोस्त कैसे कोन बनेगा उसका दोस्त at least he has one friend the one who meets him on Sundays said निशाद, निशाद ने उसे कहा कि at least फिर भी उसके पास एक दोस्त तो है जो उससे Sunday के दिन मिलने आता है उसके साथ लांच करता है a brilliant thought occurred to me just then माया कहती ही कि एक विचार, एक ख्याल, एक idea मेरे दिमाग में आता है ये बात सुनकर जब निशाद से कहता है कि at least उसके पास एक दोस्त है जो Sunday की दिन उससे मिलने के लिए आता है तो ये बात सुनने के बाद उसके दिमाग में एक brilliant thought आता है that man must be Mr. Nats accomplished in crime I said माया कहती कि मैंने उससे कहा वो आदमी, वो शक्स जो मिलने आता है वो Mr. Nats का accomplished हो सकता है accomplished का मतलब side में आप meaning डिख सकते a helper in crime जो जरुम करने में किसी की मदद करता है you part of it to his partner Mr. Nats for expenses माया से कहती है कि शायद उसने जो भी इन्होंने लूटा होगा जो भी इन्होंने लूट मार की होगी जो चुराया होगा वो उसने अपने पास रखा होगा और अब वो उसका part उसका हिसा अपने partner को यानि कि Mr. Nats को देने के लिए आता है expenses के तोर पे वो इसको ये लूट लूट का जो वो महल है यान चीज़ें हैं वो इसको देने के लिए आता है That's it, I'm sure I'm right यह से कहती है कि यही बात है बस मुझे पूरा पक्का पता है मैं sure हूँ, मुझे परोसा अपने आप है कि मैं सही हूँ, मेरा guess भी सही है कि यह जो आदमी से मिलने आता है यह भी यह इसका accomplish है यह इसकी help करता है crime करने में और Mr. Nats जो है एक क्रूक है वो भी एक criminal है If you insist on calling him a criminal I don't think I want to discuss anything with you Maya said निशाद angrily अब निशाद गुस्रे से कहता है कहता है कि अगर आप उसको criminal कहती रही अगर आप उसको यही बुलाती रही कि वो criminal है, वो मुझरिम है तो फिर मुझे लगता है कि मुझे आपसे कोई बहस नहीं करनी चाहिए मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी चाहिए मैं आपसे discuss नहीं करना चाहता हूँ माया से कहता है निशाद ये बड़े कुस्से से कहता है निलब यहां पर भी देखो कि निशाद अभी भी किस के फैवर में है उसी मिस्टर नास के फैवर में है कहता है कि वो क्रिमिनल नहीं है और दूसरी तरफ से माया उसके अपोज में है अपोजिट है वो कहती है कि एक क्र तो यह से कहता है कि वो उतना बुरा आदमी नहीं हो सकता कि वो रमेश को जो जिनरेस टिप्स जो देता है अगर वो बुरा होता तो रमेश को टिप्स नहीं देता उसको वो ज्यादा पैसे नहीं देता यह कौन कह रहा है यह सेवन कह रहा है यह निशाद कह रहा है अपनी बह में पता है उसको शायद उसके क्रिमिनल का क्राइम का उसके जुर्म का पता है इसलिए वो उसके पास आता है यहां इसको यह ब्राइब यह रुश्वत देता है चुप रहने के लिए ठीक है शांत रहने के लिए उसको यह रुश्वत देता है कि भाया मेरा यह जो क्राइम है मेरा जो यह कारणामा है यह किसी के आगए एक्सपोज मत करना मुझे किसी के सामने जलील मत करना इसलिए शायद वो उसको टिप्स दिया करता था निशाद ग्लैड एट मी विजिस आर्म्स टाइटी क्रॉस्ट अक्रास हिस चेस्ट I was beginning to get fed up with him तो कहती है कि निशाद मेरी तरफ गूर ने लगा अपनी आर्म्स को अपनी बाजों को tightly cross करके अपने सीने से ठीक है ऐसे मतलब बाजों को cross करके अपने सीने से लगा कि वो उसकी तरफ गूर गूर के देखने लगा और कहती है कि मैं भी अब fed up होना शुरू हो गई थी यानि कि मुझे अब कोई दिल्जस भी नहीं थी इसे बात करने में मैं अब तंग आ रही थी निशाद से बात करने में माया कहती है कि मैंने उसे पूछा से 7 तो फिर हम कैसे progress करेंगे अपनी investigations में अगर आप ऐसा ही attitude दिखाते रहोगे अगर आप उसकी तरफदारी करते रहोगे उसके favor में रहोगे आप अपना ये नजरिया attitude नहीं बदलोगे तो हम कैसे progress करेंगे investigation हम कैसे पता चला पता लगा पाएंगे Mr.Nath के बारे में ये बहन अपने बाई 7 से पूछ रही है I will cooperate only if you give up this idea about him being an escape crook said 7 You really make me angry तो 7 इसे जवाब देता है कहता है कि मैं आपसे cooperate करूँगा मैं आपकी help करूँगा मैं आपसे mail करूँगा कि अगर आप एक शर्त पे मेरी बात अगर मानोगी कि आपको ये idea छोड़ना पड़ेगा जो आप उसको escape group बुला रही हो आप कहती हो कि वो एक बागा हुआ मुझरिम है आपको ये बात नहीं कहनी पड़ेगी तो तब मैं आपके साथ cooperate करूँगा ये 7 इसे कहता है और कहता है कि You really make me angry आप मुझे सही में गुसा दिला रही हो 7 इसे कहता है कि आपको मुझे गुसा नहीं दिलाना होगा आपको उसे escape group भी नहीं बुलाना होगा तो फिर मैं आपको आपके साथ cooperate करूँगा I almost hit him I make you angry You stupid off I shouted माया कहती कि मैं बस उसको hit करने ही वाली थी I almost hit him मैं आप उसको मारने ही वाली थी I make you angry You stupid off I shouted कहती कि You stupid off बेवकुफ आदमी बेवकुफ इनसान मैं चला के बोली I make you angry मैंने आपको गुसा दिला रही हूँ कैसे दिला रही हूँ I shouted मतलब कहती कि मैं जोर से उसे कह रही हूँ You make me mad अब मुझे पागल कर रहे हूँ अब मुझे mad कर रहे हूँ What is the point of all these inquiries if he is not a crook मैं उसे कहती है कि अगर वो एक अफरादी नहीं है अगर वो एक crook नहीं है तो इन सारी inquiries का क्या मतलब है इनका क्या point है इन सारी चीज़ों का इनका क्या मतलब है फिर अगर वो एक crook नहीं है तो If you think he is a nobody What is the idea bothering about him Please tell me मैं इसे कहती कि अगर आप सोचे हो अगर आपको लगता है कि वो कुछ नहीं है वो कोई crook वूक नहीं है वो कोई मुझरिम नहीं वो एक आम सा इंसान है तो what is the idea bothering about him तो कौन सा एक ऐसा विचार है कौन सा एक ऐसा idea है जो आपको परेशान कर रहा है बौदर कर रहा है उसके बारे में Please tell me मुझे बताओ अब ऐसा लग रहा है कि निशाद किसी सोच में पढ़ रहा है अब ये कुछ सोच रहा है अब ये कहता है कि मैं ये पता करूँगा मैं जानूँगा मैं पता लगाऊँगा कि वो इतना थिन इतना पतला सा क्यों है and why he is so lonely और वो इतना तनहा क्यों है I want to know why he does not have any friends and lives alone और कहता है कि मैं ये जानने की कुशिश करूँगा मैं चाहूँगा जानना कि वो अकेला क्यों रहता है और उसके दोस्त क्यों नहीं है वो दोस्ती क्यों नहीं करता किसी से और वो अकेला रहना क्यों पसंद करता है मैं ये सारी चीज़ें जानना चाहूँगा Try to understand 7 I told him if he is lived in Shankar house for a year and has not made a single friend there is something wrong माया कहती है कि मैंने 7 से कहा Try to understand समझने की कुशिश करो 7 अब ये से प्यार से समझा रही है कहती है कि मैंने उसे कहा कि समझने की कुशिश करो I told him मैंने उसे कहा 7 से If he is lived in Shankar house for a year अगर वो Shankar के मकान में रह रहा है एक साल से and has not made a single friend और एक भी दोस्त उसने एक single friend भी नहीं बनाया है There is something wrong तो इसका मतलब है जाहिरन ओवियसली इसका मतलब है कि कुछ गड़बढ है कुछ गलत है He obviously scared that someone will recognize him and give him up to the cops तो उसे पता है उसे डर लगता है कि अगर वो बाहर निकला अगर वो किसी से दोस्ती रखेगा तो कोई न कोई उसे पहचान लेगा recognize कर लेगा और फिर उसको किस के हवाले कर देगा cops के हवाले police के हवाले कर देगा Maybe no one tried to make friends with him निशाद protested अब निशाद ने इसका इसकी बात का विरोध करते हुए कहा कि शायद किसी ने कोई कुशिश नहीं कि होगी इसका friend बनने के लिए या इससे कोई मिला ही नहीं होगा इसका friend कोई बनना ही नहीं चाहता है Why should anyone bother You have seen what a nasty bear he is I said Why should anyone bother कोई इतनी बड़ी परेशानी क्यों लेना चाहेगा You have seen what a nasty bear he is I said तो कहती है कि मैंने उसे कहा कि आपने देखा नहीं कि वो कितना nasty bear nasty bear मतलब कितना बेकार आदमी है ठीक कितना dull आदमी है कोई ए परेशानी क्यों लेना चाहेगा I don't care Sad निशाद Stop bornly I like him and I am going to try and be his friend तो निशाद ने कहा I don't care मुझे कोई फरक नहीं पढ़ता कि वो nasty bear हो वो ना का रहा हो कुछ ना करने वाला हो या फिर वो गंदा इनसान हो मुझे कोई फरक नहीं पढ़ता Sad निशाद Stop bornly Stop bornly मतलब वो अब जिद्जे कह रहा है I like him and I am going to try and be his friend कहता है कि मुझे वो पसंद है मैं उसको पसंद करता हूँ लाइक करता हूँ मैं जा रहा हूँ और मैं कुशिश करूँगा कि मैं उसका दोस्त बनूँ मैं उसको अपना दोस्त बनाऊँगा ये कौन कह रहा है निशाद कह रहा है Friends with a crook You are crazy Seven I said तो बहन इसे कहती है माया इसे कहती है Seven you are crazy अब पागल हो हाँ हस रही है इस पे कहती है Friends with a crook आप दोस्ती करोगे crook से मुझरिम से एक क्रिमनल से जाके दोस्ती करोगे ये हस रही है माया इस पे कहती है कि आप पागल हो crazy हो इसे डरा रही है कहती है कि पुलीस वाले आपको भी इसके साथ जेल में लेके जाएंगे Do you want that to happen you idiot तो ये से कहती है कि idiot क्या आप ये चाहो के ऐसा हो आपको पुलीस वाले जेल में लेके जाए उसके साथ निशाद मेरी glad at me अब ये गूर रहा है मेरी तरफ ये माया कहती है कि मेरी तरफ गूर रहा है और शांती से चुप करके वो अपने कमरे से बाहर निकल जाता है My theory seem to have made no impression on him at all तो माया कहती है कि मेरी जो theories थी मेरी जो कहानिया है मेरी जो बाते हैं ऐसा लगता है कि इसे कोई impression कोई फरक नहीं पड़ता है निशाद के उपर seven के उपर किसी तरह का भी कोई impression नहीं पड़ा वो मतासिर नहीं होता है वो मेरी बातें नहीं मान रहा है उसे मेरी बातें सारी जोट लग रही है फाल तो लग रही है शियर कीजिए अगर आप पढ़ रहे हो तो आप अपने दोस्तों के साथ शियर कीजिए अगर आप पढ़ा रहे हैं तो अपने स्टूडेंट्स के साथ भी शियर कीजिए गा और हमें भी सपोर्ट कीजिए गा मिलते हैं आगई वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफिज